नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
जनपद में अपराध व आपराधिक गतिविधियों की रोकथाम हेतु पुलिस अधीक्षक औरैया अपर्णा गौतम द्वारा चलाए जा रहे ऑपरेशन क्लीन औरैया के क्रम में अपर पुलिस अधीक्षक शिष्यपाल सिंह के कुशल निर्देशन व क्षेत्र अधिकारी नगर औरैया सुरेंद्र नाथ यादव के नेतृत्व में थाना कोतवाली औरैया पुलिस द्वारा जनपद में वाहन चोरी व लूट की घटनाओं को अंजाम देने वाले गिरोह को गिरफ्तार करने में सराहनीय सफलता प्राप्त की है। साथ ही साथ कोतवाली क्षेत्र में हो रही चोरी की घटनाओं के खुलासे के संबंध में प्रयासरत पुलिस टीम थाने कोतवाली औरैया ने स्वाट टीम के समन्वय से मुखबिर की सूचना पर दो शातिर चोरों जो जिला बदर बदमाश हैं, उन्हें बीती रात दिबियापुर बाईपास रोड पर चोरी की पल्सर व टी वी एस मोपेड के साथ गिरफ्तार किया, जिनके संबंध में थाना कोतवाली पर पूर्व में चोरी की अभियोग पंजीकृत थे। दोनों बदमाश अरुण यादव व धीरू यादव के कब्जे से दो तमंचे व कारतूसों की बरामदगी की गई है। गिरफ्तारी के समय इनके एक साथी बदमाश शातिर चोर अंकित चकवा पुत्र जग्गे निवासी को खवातू भागने में कामयाब हो गया, जिसकी गिरफ्तारी शीघ्र ही की जाएगी। पूछताछ करने पर पकड़े गए दोनों चोरों ने बताया कि ये लोग जिला बदर होते हुए यहीं जनपद में रहकर रात बेरात निकलते हैं और चोरी व लूट की घटनाओं को अंजाम भी देते हैं। पकड़े जाने से बचने के लिए अवैध असलाह रखते हैं, मौका पड़ने पर फायरिंग कर भयभीत कर निकल भागते हैं। जनपद में अन्य जगह पर भी इनके द्वारा चोरी छिनैती की घटनाएं की गई हैं, जिसके संबंध में आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। इस बरामदगी व गिरफ्तारी के संबंध में थाना कोतवाली औरैया से धारा तीन सौ उन्यासी, चार सौ ग्यारह, चार सौ तेरह, धारा तीन सौ तेईस, तीन सौ बयासी, पाँच सौ छह, चार सौ ग्यारह, चार सौ तेरह, धारा तीन पच्चीस आर्म्स एक्ट उन्नीस सौ उनसठ व धारा तीन गुंडा नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तर के पंजीकृत अभियोग में अभियुक्त गण के विरुद्ध विधिक कार्रवाई की गई है। अभियुक्त का चालान कर जेल भी भेज दिया गया है।
कोतवाली पुलिस और स्वाट टीम द्वारा एक चोरों के गैंग का भांडाफोड़ करने में महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त हुई है। दोनों चोर जो हैं वो जिला बदर अपराधी भी हैं। इनका नाम अरुण यादव और धीरू यादव है और इन्होंने कई जनपदों में जैसे Kanpur dehat में रसूलाबाद एवं औरैया में भी दो चोरी की घटना जो कोतवाली थाना क्षेत्र में हुई थी उनको का स्वीकार किया है। और इनके पास से जो विक्की गाड़ी थी जो इन्होंने वहाँ से ली थी वो भी बरामद की गई है। इनके पास से एक चोरी की पल्सर मोटरसाइकिल भी बरामद हुई है। इनका एक साथी है वो फरार है, उस पर आधा दर्जन से करीब ऊपर मुकदमे हैं जो कि चोरी एवं अन्य आर्म्स एक्ट के मुकदमे उस पर पंजीकृत हैं। इनको सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर रिकवरी के साथ माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है।